मुझा प्रेंस आज कले ना फ्रेंस बारिश बहुत हो रही है और यह दिनों में हरे को यही लगता है ना कुछ ऐसक गर्मा गर्म और मसालेदार का कुछ आइटम्स खाने के लिए तो चलिए मैं आज दिखाने वाली हूं सोया बिरियानी यह रिच फुड है और हेल्दी भी फुड है और इतना टेस्टी भी होता है इसको वेज और नॉन विजटीरियन भी दोनों भी यह बिरियानी को बहुत पसंद करेंगे और इसको टाइम में है जो नॉर्मल बिरियानी को जितना टाइम लगता है इसको भी उतना ही टाइम लगेगा और इतना डिलीश है यह चलिए मैं दिखाते हूं कितना इजली इसको हम बना सकते हैं चलिए फ्रेंट्स अभी फर्स्ट प्रॉसेस है हम यह करेंगे यह रैस को भीगाना है और यह मैं बास्मती राइस लिया है और त्री कप्स बास्मती राइस लिए हूँ आप एन अपने इसाफ से भी यह ले सकते हैं मेजर्मेंट्स और इसको अच्छी तरह से वाश करेंगे उसके बाद यह गंटे के लिए इसको भीगा के रखना है जितना भीगता है ना फ्रेंट्स ये ना उतना बड़िया खुला-खुला बनता है चलिए अभी next process में जाएंगे अभी मैं ले रही हूं soya granules ये हैं 1 cup लिया है 3 cups rice के लिए 1 cup granules है इसको भी wash करके 15 minutes के लिए इसको भीगा के रखेंगे नेक्स्ट अभी बरतन लेंगे गैस सिम में रखेगा उसमें वन टेबल स्पून गी डाली हूँ और इसमें थोड़ा सा तेज पता बड़े इलाइची और दाल चनी और थोड़ा सा पेपर डाल के हलका सा बूनना है नेक्स्ट इसमें आड करेंगे छोटी इलाइची होते हैं इसमें दो आड कर रही हूँ और वन टेबल स्पून शाजीरा भी आड करके इसको हलका सा बूनना है इतना टेस्टी होता है और विजटीरियन्स को बहुत पसंद आएगा और नॉन विजटीरियन्स भी इसको पसंद करेंगे अभी इसमें हम याड करेंगे जिंजर गारलिक इसको भी हलका सा बून वाला बिरियानी है ना बारिश की दिनों में तो बहुत अच्छा लगता है को यह गेस्ट भी आये तो यह बना के उनको खिलाएगा बहुत पसंद करेंगे अभी नेक्स इसमें आड करेंगे में बड़ी सा इसको ऑनियन ली हूँ पतली पतली काटकी इसमें डाली हूँ और अच्छी तरह से इसको बूनना है थोड़ा सा स्वाल्ट एड करेंगे और इसको गोल्डेन ब्रौन आने तक इसको अफ्राइग करना है देखो 15 मिनिट हो चुका है सोया ग्रैनियूल्स को में बिगा के अभी इसको पानी है निकालना है अच्छी तरह से स्क्वीज करके बर्तन में लेंगे और ज्यादा बिगाने की ज़रत नहीं है सिर्फ 15 मिनिट सफिशेंट होता है अगर गरम पानी में बिगाएंगे तो 5 मिनिट में भीग जाएगा ये प्यास गोल्डन ब्रॉन हो चुका है अभी इसमें विजटेबल से अड़ करेंगे में फ्रेंच बीन से इसको बार एक सा काटी हो और कैरेट को भी बार एक सा काटके इसमें रखेंगे अभी फ्लेम बढ़ाएंगे हाई फ्लेम में रखेंगे और इसको अच्छी तरह से फ् टेबल स्पून रेड मिच आड़ कर रही हूं आप लोग टेस्ट एकॉर्डिंग डाल सकते हैं कम ज्यादा मिर्ची और नेक्स्ट आड़ करेंगे हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर और उसके बाद इसमें आड़ करेंगे हम दमे जो आड़ कर रही हूं बिर्यानी मसाला आड़ कर रही हूं आप लोग चाहिए तो इसमें गरम मसाला भी यूज़ कर सकते हैं ज्यादा मत डालेगा में हाफ टेबल स्पून डाल रही हूं इसको भी हलका सा फ्रै करेंगे इस सारह डलने के बाद इतना बढ़िया महकार है अभी नेक्स्ट इसमें हम एड़ करेंगे ग्रैन्यूल्स तो एकदम सॉफ्ट हो चुका है इसको भी डालके एक मिनिट के लिए इसको फ्रै करेंगे अभी तक मैं सिक्स वेरेटिस का मसाला रैसेस दिखाई हूं मेरा प्रीवियस वीडियोस में है आप लोग देख सकते हैं जो लोग अभी तक देखाने अभी इसमें हम एड करेंगे सॉल्ट सॉल्ट एंड टेस्ट एकॉर्डिंग डाल दीजेगा मैं टू टेबल स्पून डाल रही हूं इसको हलका सा बुनेंगे अभी फाइनली इसमें एड करेंगे कर्ड कर्ड कट्टा भी डाल सकते हैं और फ्रेश भी डाल सकते हैं मैं हाफ हाफ कप डाल रही हूं इसको हलका सा मिक्स करके गैस बंद करके साइड में रखेंगे नेक्स अभी बरतन में पानी लेंगे और 7 कप्स वाटर लेना है और टू टेबलस्पून सॉल डालना है थोड़ा सा ऑइल डालेंगे और इसको अच्ची तरह से बॉयल करके इसमें जो मैं एक घंटे के ली बिगो के रखी हूं इस चावल को इसमें डाल के आप 70 परसंट कुक करेंगे चावल को इन फ्रेंट्स हाइफ ले में ही पकाईएगा जैसे 70 परसंट कुक होते ही गैस बंद कर दीजेगा नेक्स बतर में आलरेड़ी हम वो सबजी बनाके रखे न वो ग्रैन्यूल्स का इस अच्छी तरह सेट करेंगे इसके ऊपर यह राइस को अच्छी तरह से स्प्रेड करना है इस तरीके से आप लोग बिरियानी बनाएंगे न कभी होटल नहीं जाएंगे क्योंकि इतना डिलीशियस है यह बिरियानी रियली में बता रही हूं आप लोग जरूर इसको और देखे बरतन एक्छोटा है चोटा पड़ गए और कोई बात ने अच्छी तरह से पक जाएगा यह अभी इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे रिमैनिंग आइटम्स नेक्स अभी हम स्प्रेड करेंगे थोड़ा सा कैश्यू नट्स एंड में दो ग्रीन चिलिस लिया है फाइनली इसमें डालना है घी घी कंपल सरी होता है उसके बिना मज़ा नहीं आता है देखो घी डालके अभी इसको अच्छी तरह से पैक करेंगे मतलग कवर करेंगे उसके उपर अभी कवर करके इसको फॉयल रैप करेंगे इसको हवा नहीं जाना चाहिए बिर्यानी हमेश इस तरीके से रैप करके पकाना है और सिम में रखके 30 मिनिट्स तक इसको पकाएंगे चलिए अब बिर्यानी कैसी बनी देखेंगे एकदम परफेक्ट बना है और ये खुला-खुला बना है कलरफुल इतनी महकारे बहुत-बहुत बढ़िया लग रहे ऐसा लग रहे मुझे मै कब खाऊं इसको और चलिए फ्रेंट्स आप लोग भी जरूर इसको ट्राइ किजएगा और ये वीडियो पसंद आए तो लाइक किजए अब तक जो सब्सक्रेब नहीं किया है वो लोग किजएगा और हमारा बेल आइकॉन को क्लिक करेंगे हमारा नेक्स्ट वीडियो का नो वेज है इसलिए में चिकन का नाम नहीं लुगी तो आप लोग ना वेज का कोई भी कूर्मा बना के इसके साथ खा सकते हैं ओके थैंक यू